आज किस वीडियो में हम चैलेंज नमेर 21 करने जा रहे हैं चैलेंज नमेर 21 किया है कि आज यूजर तो इंटेर फ़स्ट नम सबसे पहले यूजर से लेना है फिर इसके बाद हमने क्या करना है कि उससे इसके बाद हमने क्या करना है को जो जोइन तो इसके बाद हमने क्या करना है तो वह हम क्यासे करेंगे हमारे पास यहां पर दो कंसेप्ट क्लियर होरे एक इंडिंटेशन है quotation वाला concatenate वाला और एक जो है वो हमारा concept clear हो रहा है length वाला कि हम length कैसे find करते हैं तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि user से first name इंटर करवाना है तो first name is equal to input हमने किया है enter first name user से इंटर करवा देना है इसके बाद जो है वो हमने क्या कराना है दूसरा second last name तो last name कैसे last name वाला variable पनाएंगे इसके बाद input function यूज़ करेंगे फिर हमने क्या करना है enter last name यह दो हमने कर दिये इसके बाद हमने करना है कि इसके बाद हमने क्या करना है दोनु नेम को with the space हमने concatenate करना है मतलब दोनु जोड़ना है तो वो कैसे करेंगे let's suppose name हमने variable लिया फिर हमने एक string हमारे पास कौन सी है हमारे पास एक variable जो एक name है वो है first name इसके बाद हमने plus किया फिर हमने क्या किया कि इसको हलकिस space दी फिर हमने इसको last name के साथ close up कर दिया ठीक है यहां तक हो गया हमारा अब हमने इसकी क्या find करनी है length find करनी है इस मुकमल की तो करेंगे string में pass करवाएंगे length total length यहां पर कर देते हैं और curly bracket में जो है वो name जो हमने length फाइंड की नहीं है वो तो हमने करनी है तो इनको ही हम करते हैं length function यूज़ करके इसी में यह add कर देते हैंगे इसकी क्यूंब की आप length फिर फाइंड कर दो तो यहां पर name आ जाएगा total length फिर curly bracket में हमने नेम जो है वो लगा देने अब हम compile करके देखते हैं कि सही है यह नहीं है तो पहला number ले रहा है नेम ले रहा है सबसे पहले हम इंटर करेंगे हम इंटर करेंगे लेट स्पोज जैन पहला आई एस आरे हार इसरार अब total जो length है वो क्या कह रहा है 10 है कैसे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और एक स्पेस दी 10 तो मैं इस यह वालो भी आपको clear हो गया होगा कि कैसा task सा time की